किराची पुलीस की जानिब से माई सितंबर का महाने बुलर्टन जारी कर दिया गया पुलीस ने मनशियात के खिलाफ मोहिम के दोरान 805 मुकदमाद दर्च किये 1026 मनशियात फुरोशों को गिरिफतार किया पुलीस ने 758 किलो से जाहिद चर्स 15 किलो आइस 9 किलो क्रिस्टल 9 किलो हिरोईन 3 किलो अफीम बरामत इस तादे जरायम के दोरान पुलीस और मुल्जिमान के दर्मियान 32 मुकाबले हुए मुल्जिमान पुलीस की जवाबी फाइरिंग से हलाक हुए जबकि मजमुई तोर पर 475 गिरिफतारियां अमल में आई पुलीस ने गायर कानूनी असला समेच स्ट्रीट करायम के 442 मुकतमाद दर्ज हुए पुलीस ने मुक्तलिफ एकसाम का 444 गायर कानूनी असला तवील में ले लिया शहर में माज सितंबर में 475 ड़केतियों की वारदाते 136 गाड़ियां छीनी और चोरी हुई में रहते हुए अपने फ्रैस सर अंजाम दे रही है किराची प्रेस कलब के बाहर मुझानिप पाकिस्तानी बंगाली एक्शन कमेटी की जानिप से पाकिस्तान डाक्टर अब्दुलकदीर खान साब का सुहम कुरान खानी और एतिमाम किया गया जिसमें बड़ी तादाद में बंगाली मर्द और बच्चे मौझूद हैं जो सिपारे गुठ्लियां पढ़ रहे हैं चेर्मेंश शेक फिरोज ने कहा के अजीम एटमी साइंसदान मिलको मिलड डाक्टर अब्दुलकदीर खान मर्हूम को इनकी अजीम खिद्मात पर हुब्ब वतन बंगाली प्रादरी समें तमाम अकवाम एकराज अकीदत पेश करती है अल्ला ताला मरूम डाक्टर साब की मखवर फर्मागर इनकी तरजात को बुलंद और जहनतल फुर्दौस में आला मकाम फर्माए किराची एसेचो बोर्ड बेसन मुहमद नसीर तनोली की समाजे दुश्मन अनासिर स्ट्रीट क्रिमिनल मंशियात फरोशों मोटर साइकल लिफ्टरों और मुल्क दुश्मन अनासिर के खिलाफ कामियाब करवाईया जारी बोर्ड बेसन पुलीस की कारवाई इस्ट्रीट क्रिमिनल मोटर साइकल लिफ्टर गिरिफ्टार मुल्जिम कैसर शा के कबजे से गायर कानूनी असला और मस्रूका मोटर साइकल बरामा खाना तैमूरिय की हदूस से चोरी की गई थी दोराने तफ्तीश मुल्जिम ने जरायम पेशा सरगरी में मुलविस होने का एत्राफ किया है मुल्जिम के खिलाफ मुकदमा दर्च करके तफ्तीश का आगास कर दिया है किराची इस साल 12 रव्य अबर के एत्राम में 18 तूबर का जलसा 17 तूबर को मुनकित किया जाएगा सहीदा शहला रजा 18 तूबर को मुनजिम शाजिश के तहट बीबी शहीद के काफले को निशाना बनाया गया 18 तूबर को सेकडो श्रियालों ने अपनी जानों का नजराना दे कर शहीद बीबी की जिन्देगी को महफूस बनाया 17 तूबर का जलसा उम्मीद सहर का साबित होगा सुबाई वजीर तरक्की निस्वा सिन साइदा शहला रजा का पिपल्स पार्टी के एदेदारों के हमरा पुलहुजूम परेस कानफरंस से खताब 12 तूबर 2021 किराची सुबाई वजीर तरक्की निस्वा सिदा शहला रजा ने कहा है के 12 रव्योबल की वज़ा से इस बार 18 तूबर का जलसा 17 तूबर को शाम साड़े चार बजे कर रहे हैं 18 तूबर को मौतरमा बे नजीर बुटो शहीद आवाम के लिए उम्मीद की किरन बन कर आई थी हमें दैशतगर्दी का खत्षा था लेकिन इसके बावजूद बीबी शहीद की महबत में आवाम का समंदर समत अढ़या था इन ख्यालात का इजहार उन्होंने अपनी दफ्तर पुर हुजूंप प्रेस कानफरंस करते हुए किया इस मौके पर डिपटी इंफर्मेशन सैक्ट्री किराची इनफर्मेशन क्राशिफ वन आसिफ खांड डिपटी इंफर्मेशन सैक्ट्री टू शकील चौदरी जिला मलीर का इन 1ना ओन्फर्मेशन सैक्ट्री Sicher comment इं प्रकाश शौकत भी इन के हमरा थे, उन्होंने कहा के 18 तूबर को तमाम सिकोर्टी खट्चात के बावजूत सडकों को तरहां अंधेरे में दुवया गया, दो धमाके हुए उन्होंने हमें अंधेरों में घेर कर सडक पर निशाना बनाया गया, उन्होंने हमें कहा के प्ल्स को शहीद किया गया तो पिपल्स पार्टी जियालों ने खुद को आग लगा ली थी ये जियालों का जोश जुनून ही है कि जो आज तक जारी है हम अपने कारकुनों की कुर्बानियों पर इनकी खराजे तैसीन और खराज अकीदत पेश करते हैं उन्हों ने कहा कि आज भी ब का जलसा भी उमीदे सहर का साबित होगा उन्होंने कहा कि रोजगार देने वाला हालात बदलने का इद्राग सिर्फ पीपल्स पार्टी को है शईदे वर्कर्स के खांदानों को घर और नौकरियां दी यहां तक कि बीबी आस्वा बुटो मेरे साथ शोहदा के घर भी गई एक और सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि लियाकत अली खान से लेकर डाक्टर अब्दुलकदीर खान तक लोगों की बेतुकरी की थी डाक्टर अब्दुलकदीर ने जाते जाते वजीर आला सिन को टर्ब्यूर पेश किया डाक्टर अब्दुलकदीर खान ने अपनी ज तामाम थानाजात ने मंशियात के आदी अफराद को पकड़ने की महीम तेज कर दी। सेंकडों, हिरोनियों और चर्षियों को पकड़ कर इदी वेलफेर सेंटर मुंतकल कर दिया गया। नशे के आदी अफराद अपना नशा पूरा करने के लिए कार बैटरी, कार पैनल, तारें और गडर के धकन तक चोरी करते हैं। SSP डिस्ट्रिक सेंटर ने इस महीम का आवास किया और सक्थ हदयाद जारी की के तामाम नशे के आदी अफराद को पकड़ कर रेबलोटेशन सेंटर मुंतकल करें। जनाब SSP की डिस्ट्रिक सेंटर के एकामात मौसूल होते ही थाना जात की फूर्तियां सेंखडो नशे के आदी पकड़ लिए गए। किराची किलफटन जियाद दीन हॉस्पिटल के करीब कार सड़क के दर्मियान तामीर शुदा बरसाती नाले में जागरी कार में सवार मर्थ औरत तीन जखमी हो गए। सड़क की तामीर के वक इस बरसाती नाले पर बकाइदा छट बनाई गई थी हर रोज दिन और रात इस उकाद में बिला नागा मुतदित हिरोंची जियाद दीन हॉस्पिटल और बिलावल हाउस चोरंगी के दर्मियान वाकिया इस नाले की छट तोड़ते दिखाई देते ह हैं पुलीस सादा लिबाद एलकार अस्पिताल आने जाने वाले सरकारी इदारों के अफसरान और रेंजर एलकार तक इन नशेयों को सरकारी नाले की छट तोड़कर इस में से सरीया निकलते देखते हैं मुतलका अदारों को बार बार निशान दई करने के बावजूद बा का खंदीशा मौजूद है दूसरी जानिव जियाओ दिन हॉस्पिटल की इंतिजामिया ने अपनी हदूर से चार गुना आगे बढ़कर सरकारी अरजाई और आवाम की आमदोरफ के लिए इंतिहाई एम शाराय पर गहर कानूनी कबजा कर रखा है इस तरह एक तरफ से अब पर ररा हद से आगे बढ़कर तामीर की गई है इसके नतीजे में कुछ फासले पर मौजूद अलहाज पैटरोल पंप तक पैक्ट पावर में सड़क के इस हिस्से में बत्तरीन ट्रैफिक जाम मामूल बन चुका है जिस से निकलते ही तमाम सवार जाया होने वाले वक्त को बचाने के लिए तेजर अफ्तारी की कोशिश करते हैं जिसके बाहिस इनसानी जानो माल की शदीद खातरात में मुब्तला रहते हैं जियाओदीन हास्पिटल के बिल्कुल साच जजिस रेस्ट हाउस वाकिया है जहां आने जाने वाले मौजूद जजज साहिबान भी इस रहते हैं अब सवाल यह है के सुप्रीम कोर्ट आफ पाकिस्तान और देगर अदालतों के मौजिस और साहिब कुद्रत जजज साहिबान इस इंतिजामी नाहिली और जियाओदीन हास्पिटल इंतिजामिये की खुली बदमाशी और लाकानूनियत के खिलाफ कप धोस और अम कर दो